Hello Friends, Welcome to CodeMeta Channel इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं हमारी Tailwind application की जो हमारी application होगी वो अभी हमें portfolio type application बना रहे हैं जिसके अंदर pages के design जो भी रहेंगे वो Tailwind के base पे करेंगे हम कुछ भी custom work अगर हमें करना है तो वो Tailwind के साथ करना है otherwise किसी अलग CSS के अंदर हम जो Tailwind होगी जो हमारी custom CSS उसको नहीं लिखेंगे जित्ते भी changes दोंगे वो Tailwind के through ही change करके उसके उपर हम implement करेंगे और एक हमारी portfolio site बनाएंगे उसके लिए हम क्या कर रहे थे हमने एक base लिया था और उसके उपर सबसे पहले हमने देखिया है था कि किस तरीके से हम Tailwind इंस्टॉल करते है और उसका configuration क्या होता है अब बात करते हम सबसे पहले हमारे application की वो application हमें किस तरीके से दिखने वाली है मैंने क्या किया है अभी आपको दिखाने के लिए header और footer तो आपको classes set करने और classes को proper way में set करने में time लगता है जो की वीडियो के साथ possible नहीं था समझा रहा हूँ क्या किया हमने चलते है application में यहां पर है देखिए header created है scroll के ओपर दिख रहा है बीच के mid content को अभी के लिए एक बदर छोड़ दीजेगा जैसा भी है यह footer है हमारा जिसके अंदर हमने क्या किया है एक जो newsletter है या subscribe panel मान लो वो लिया है subscribe section लिया है और footer के अंदर just यह link लिये है और header के अंदर हमने क्या किया है left right section मना आ है जिसके अंदर कुछ pages बना दिया है अगर हम इस application को देखें तो scroll करने पर पहली चीज़ तो हमारे पस sticky header आता है हटाने पर sticky header चला जाता है scroll करता ही हमारे पस नीचे water shadow आती है और edge over के उसके उपर यह चीज़े दिखती है जब हम click करते हैं तो जो click कर रहे हैं जब हम किसी चीज़ लिंक को click कर रहे हैं तो क्या हो रहा है उसके साथ उसका content भी change हो रहा है लेकिन photo or header same है यह common है अब जिसको click किया वो क्या हो गया blue color हो गया edge over पे blue हो रहा है और इसके उपर home page का link आ रहा है तो यह चीज़े हमने किस तरीके से बनाई है प्लस इसमें आप एक और चीज़ देखोगी कि जब इसको क्या करते है mobile view में ले जाते है तो क्या होता है यह mobile view का header convert हो जाता है यह भी sticky है ठीक है आगे चले नीचे footer में तो देखो यह भी managed अब यह सारी चीज़े होई कैसे यह सारी की सारी चीज़े हमने कैसे की है tellwin के through की है जिसके अंदर खुद का custom color का code भी नहीं लिखा हुआ है सारा का सारा tellwin से यह हुआ कैसे चलते हैं code के अंदर देखते हैं कि यह किस तरीके से implement हुआ हुआ है app.js में आ जाते हैं यहाँ पर सबसे पहले हम क्या देख लेते हैं कि जो हमारी coloring है हमें क्या करना होगा सबसे पहले हमारी coloring set करनी होगी हमारे जो border margin padding है वो manage करने होगे site के लिए कि वो हम पूरी site पे एक align किस तरीके से रखें ताकि एक जगे जो हम use कर रहे हैं दूसरी जगे भी हमें same का same ही मिले उसके अंदर कोई change नहीं होना चाहिए क्या किया हमने सबसे पहले हम क्या करेंगे tellwin के अंदर काम करेंगे जो tellwin.config.js है उसके अंदर काम करेंगे यहाँ पर क्या करेंगे हम पहले से हमारे color set कर लेंगे font family set कर लेंगे padding margin set कर लेंगे या कुछ और change करने हैं तो वो कर लेंगे और साथ ही साथ अगर हम code में काम करेंगे और उसमें change करते हैं और हमें लगता है कि यह हमें हर page के open need रहेगी tellwin की need नहीं है वहाँ पर एक specific हम को चीज बनाएं तो वो हम यहां पर लिखेंगे उसको tellwin क्या करता है optimize CSS देता है अगर आपने suppose color ले लिया और color को tellwin.config.js में define कर दिया तो आपके जित्ते भी color होंगे वो सारे के सारे cancel हो जाएंगे आपकी theme में से अब आपको वो सारे color यहीं पर define करने होंगे यानि color section को tellwin अप pick नहीं करेगा वो just यहीं से pick करेगा जहां पर आपने mention किया है ऐसा ही font family के लिए है और यह सारी चीज़े कहां पर आती है theme में आती है content की हम बात कर चुके थे अभी हम theme की बात करें theme के अंदर हमें font family लिखी सबसे पहले तो हम दो font यूज़ कर रहे है एक तो रोबोटो और एक rubik यह जो होता यह key है इन दोनों font की key है जहां भी हमें यह दोनों font लगाने जिस भी section पे तो in keys का use करेंगे जैसे देखेंगे भी now colors colors हमने decide कर लिए कि हमारी theme में कुछ 5-6 color ही रहेंगे बाकी color हमें use करने ही नहीं है तो सबसे best तरीका क्या होता है कि अब colors यहां पे लिखो इस तरीके से object बना और color define करतो अपने यहां पे जो आप key लिख रहे हो वो आप अपने हिसाप से लिख सकते हो जैसा आप चाहते हो और उसकी values लिखती जैसे हमने यह color लिया तो अप क्या होगा हमारी theme में अगर हम कोई color दूसरा यूज करने की कोशिश करेंगे तो वो pick नहीं करेंगा क्यों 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 क्या करता है अप color सारे वो यहां से pick करेंगा चाहे वो background का color हो चाहे वो text का color हो जो भी है वो आपको यहीं पर define करने होंगे extend के अंदर क्या करोगे आप background image को set कर दोगे react में क्या करते थे आप पहले किसी भी page पे उपर आते थे asset में image जाल देते हैं जो भी आपका folder तो उसमें डालते थे images section में और वहां से इसको variable बनाके get कर लेते थे यहां पर क्या कर सकते हो tell win के साथ आप यहां से भी यूज कर सकते हो images को और यह better तरीका है background image को use करने का नहीं तो वहां पर पहले react code लिखो गए फिर उसको manage कर गए बीच के अंदर वहां पर जैसे भी आपके dynamic way है उसको use करके तो वहां पर गलती होने के chances रहते हैं और बहुत time लग जाता है तो हम उसको यहां से use कर लेंगे background image को जिसका हमने ले लिया newsletter pattern तो इससे आपको समझ आईगी होगा कि यह footer के लिए यूजरी newsletter जहां पर उसके लिए user होगी plugin में हमने भी कुछ नहीं डाला है और prefix में हमने twl ले लिए डैश यानि अब टैल्विन तभी काम करेगी जब हम prefix twl लगाएंगे अधरवाइस यह काम करेगी नहीं तो अब क्या हुआ यह हमारा यहां पर हमने क्या देखा कि हमने एक डेव लगा दिया और प्रेपर के अंदर हमको क्या चाहिए था सब के उपर पूरी बॉड़ी के अंदर हमारा क्या है एक ही font कॉल होना तो हमने कैसे किया twl जो कि हमने प्रिफिक्स बनाया था तेल्विन का वो font यूज करने का तरीका होता है और सेरिफ सेरिफ कहां से आ गया जो कि हमने टेल्विन.config.js के अंदर डिफाइन किया यहां पर यही इस हरा है यहां पर हमारे पास है पहले हमने शरा लिखा था इसका बाद में नाग चेंज कर दिया। को अदर अब यह रूरा है ऑटो चोंपाइल का यहां गासे हुए कि हमारे पास क्या करना था कि इस तरीके से npx tellwin css i लिखके हमने लिखा कि कौन सी css है जिसमें हमारे जो tellwin के हमने variables को use किया है तो वो हमने यहां पी use किया उसको watch किया destination को watch कर लिए minify कर दिया दूसरी चीज़ react को हम जैसे हम को change करके save करते है तो वो compiling करता है तो compiling करती है इसने ठीक है now अब क्या होगा कि हमारे पास पूरी site के उपर यह जो font है यह apply हो जाएगा अभी देखते हैं कि यह क्या होता है font apply करने के लिए tellwin में क्या होता है font dash font family name होता है लेकिन हमने prefix define के से लिए twl add करना पड़ा हमें तो हमने यह चीज add करती इसके अंदर हमने एक class ले लिए extra अगर खल को हमें need है तो हम उसके उपर apply कर सकते हैं इसका use हुआ ही नहीं है extra का जो use किया था वो हमारे पास use भी नहीं हुआ ठीक तो हमने क्या क्या tellwin का यह use कर लिए पूरी site के उपर font लगाने का तरीका awa-font और sense एक जो हमने config में define किया पूरी site के उपर हमारा font apply हो गया now header, footer और यह बीच का content अब बात करते हैं header की header में आते ही क्या करते हैं हमारे पास सबसे वहले हम desktop की बात कर रहे हैं और साथ ही साथ mobile की भी बात कर रहे हैं कि mobile के लिए हमें क्या करना होगा और desktop के लिए क्या करना होगा जब आपने site देखी हम ठीक चलते हैं वापस एक बद यहां पर क्या था हमेरे पास header के अंदर जब हम इसको रहे स्क्रॉल करते हैं तो एक है left section एक है right section तो राइट section कितना बड़ा है यह एप्रोक्स 70% बड़ा है left section से ठीक है इस यानि 30 70 का रिश्व है यह और इसके अंदर कितने columns है एक दो तीन च्यार पांच छे चे कॉलम है यह मान लिए ठीक अब यह कैसे manage होगा इसको manage करने के लिए चलेंगे code में वापस से अब क्या करते हैं देखो return के अंदर क्या लिखा है हमने सबसे पहले एक बना लिए हमने बड़ा box वाला ठीक उसके अंदर हमने दो डेव बना लिए एक तो हमको चाहिए था हमारा logo वाला और एक दूसरा चाहिए था हमारे पास menu ठीक जो बड़ा वाला था उस पर हमने क्या किया dynamically हमको क्या करना था कि अगर section हमारा scroll करते हैं तो वो क्या हो जाए sticky हो जाए तो उसके लिए हमको class बनानी थी तो हमने क्या कि यहाँ पर dynamic यूज़ कर लिया ठीक है यह आपको पता है क्या होता है backtix है इसका यूज़ करके हमने यहाँ पर dynamic लिया है कि अगर 90 से बड़ा है तो हमारे पस class एड़ हो जाएगी ठीक यह add कर दी हमने और यह सारी चीज़े बैने जोगे अब भी बात करते हैं इनकी कि यह क्या चीज़े ठीक जब हम बात करते हैं हमारा पूरा section set करने की तो हमने क्या किया prefix हमारा container लिया और यह 2xl यानि full width का था तो वो ले लिया यहाँ पर अब क्या किया हमने देगो font ठीक यह ले लिया अब क्या चीज़ है कि हमको background white रखना था तो bg white कर दिया background के लिए होता है bg twl dash bg हो गया dash white किया तो white अब white को हमने भी color में define कर रखा है now क्या किया फिर इसके बाद left से zero right से zero ठीक है तो css में क्या था जब भी हमें किस चीज़ को sticky करना होता है उसको left right से zero कर देते हैं यानि full width में चला जाएगा हमारा section और उसकी जो position होगी वो set करते हैं ठीक है देखो अब किया क्या है हमने यहां पर यहां पर लिया max 769 यह क्या चीज है कि tell win by default क्या करता है सबसे पहले mobile device को लेता है then उसके अपर चलता है then अपर चलता है यानि क्या होगा सबसे पहले 360 फिर आपक 370 इस तरीके की चीज़ आती है ठीक लेकिन हमें क्या करना है max लेनी ह तो tell win में max इस तरीके से define नहीं होता कि आपकी यह कोई media query बनी हो उसको use कर लोगो कैसे ही अज़ होता है max-769px लेलिया यानि जो उसा भी आपको device set करना है maximum width के लिए maximum के लिए उसको set करते है max-size colon ठीक है और then जो आपकी CSS यूज़ करनी है यानि 769 के नीचे नीचे आपके पास duration 200 के उपर लगेगा animation फिर उसके बाद यहाँ पर easy out animation रहेगा यह अपन को यहाँ से पता चल रहा है और अगर वो जो scrolling वाला था जो हमारा sticky था हट जाता है तो उसके बाद 100 duration में वो जाएगा और easy in हो जाएगा ठीक है यह तो था dynamic part अब क्या होगा normal part में क्या था कि जो हमारा maximum size यह रहेगा उसमें जो यानि जो हमारा mobile size होगा उसमें जो padding होगी यहाँ पे PX का मतलब है left right की padding width में left right की padding अगर PY होता तो vertical हो जाती अभी हम horizontal की बात कर रहें फिर हमारे पास container हमने यह बात कर लिए rubik set किया background black set किया हमने कहां पर हमारे mobile device के लिए देन जो बड़ा वाला था हमारा desktop size है जितना भी device होंगे बड़े वाले उसके अंदर background white set कर लिया और हमने अब क्या किया देखो क्या होता है tellwin में अगर किसी specific class पे कोई specific CSS लगानी है तो कैसे use करते हैं उसको उसके लिए हम यह bracket होता है देन एंपरसेंट ठीक है डॉट अगर class होगी अगर ID होती है तो hash लिखते है नहीं तो डॉट लिखा एंपरसेंट डॉट class का नेम और फिर colon लगा के box drop shadow यानि जो drop shadow होगी इस वाली class पे यानि अगर fix name हो जाएगा जैसे ही हमारा fix हो जाता है नेम तो उसके ऊपर हमारी जो shadow होगी drop होगी वो excel आजाएगी तीक है ऐसे क्या बोला हमने कि अगर हमारी fix position हो जाएगी जब यह class add हो जाएगी तो हमारे पास यह जो होगी twl-fix position जो हमारी लिखना है तो इस तरीक से लिखते हैं यह left से 0 राइट से 0 अब देखते हैं mx तो m क्या होता है margin x for horizontal y for vertical ठीक है यह हमने auto कर रखा है और इसके भी अपने अपने अलग-अलग option होते हैं अगर आप इसको change करना चाते हो margin और padding को या फिर width को तो कैसे करना होगा tellwin.config.js में जाओ यहां पर extend के अंदर आपकी padding और margin लिखते हो फिर वो जित्ती भी padding और margin होती है tellwin के अंदर वो सारी हट जाएंगी आपको आपकी custom use करनी पड़ेगी सारी बनानी पड़ेगी फिर आप tellwin की यूज नहीं कर सकते है ठीक नौ यह क्या है देखो यह था हमारा horizontal में auto था और यह हमारा वर्टिकल के अंदर P5 आ गया इसका ratio होता है वो भी देख लेते हैं अब क्या किया हमने grid बनाई अब twl-grid लिखा क्यों हमको क्या करना है grid लेना grid को enable करना है तो हमके लिखते थे grid लिख दी css में तो वैसे यहां पर क्या होती है twl-grid जो display है वो grid हो गया display block होगा display flex block होगा flex grid आ जाएगा inline block आ जाएगा inline आ जाएगा जो आप चाहते हो यहां पर लिख सकते हो ना तो यह अब क्या हुआ grid क्यों दिया कि जब हमने tellwin grid दिया तभी हमारी जो grid होगी वो set होगी किस पर तीन कॉलम पर हम ले लेते हैं कि हमारी जो 100% हो वो हम उसको तीन कॉलम में break कर लेते हैं यानि logo menu के लिए और एक extra रख लेते हैं ठीक क्योंकि menu हमें क्या चाहिए लार्ज चाहिए तो हमको तीन ले ली अब वो जो तीन में से एक को तो हम menu में देदेंगे और दो को सारी एक को तो हम देदेंगे हमारे logo के लिए अंदर और दो को देदेंगे हमारे menu में तो क्या किया TWL grid calls 3 यह लिखने का तरीका है कि grid में column 3 लेनी है तो इस तरीके से ठीक है gap 1 का देना है और TWL container यानि full width का ले लिया container हमने अब क्या किया यह जो हमने 3 grid बनाई है उसमें से एक column हमें देना है लोगों को TWL dash column 1 ठीक column 1 ले लिया यानि इसके अंदर जित्ते भी div होंगे उसकी एक ही column में चीज़े सेट होंगे अगर मैं दूसरा link लिखूँगा तो पहले कियागा D project और उसके बाद नीचे row के अंदर हमारे पास क्या जाएगा next line आएगी फिर नीचे next line आएगी यानि एक ही column में चलेंगी चीज़े यहाँ पर column change नहीं होगी अगर TWL columns 2 कर देता न columns 2 तो वो दो column में जाथी कैसे अभी देखते हैं menu के लिए देखेंगे ठीक है कैसे यह हमारा text जो है text dash left लिखा तो text होगो वो left में set हो जाएगा यह देखो inline block लिखा हुआ है तो यहाँ पर हमने लिखा था flex यहाँ पर हमने flex की बात करी थी उपर यहाँ पर इसमें इस class को लेके और यहाँ पर लिखा inline dash block तो यह चीज़ है अब देखो इसमें हमने color ले लिया text का color purple रहेगा परपल हमने यहाँ पर लिखा हुआ है वो color यहाँ पर mention कर दिए theme के तो अब यही से उठा रहे है color को कैसे लेंगे color code के साथ नहीं लेंगे कैसे लेंगे यहाँ पर color लिया यह जो key होती है इसका use करेंगे text dash वो color का name तो अपने अब color लग जाएगा अब text का जो font size है वो बढ़ा करना है तो text dash to excel तो यह अपने अब उतना size बढ़ा हो जाएगा ठीक अब बात करते हैं हमारे responsive की जिसके अंदर क्या था हमारे पर तीन horizontal lines होती है rows के अंदर तो वो कैसे create की यहाँ पर देखो क्या लिका button लिका और उसके अंदर svg का use कर लिया लेकिन क्या चीज़ है कि यह enable कब होगा यहाँ पर यानि maximum size 969 के नीचे रहेगी तब यह twl ब्लॉक हो जाएगा otherwise यह क्या रहेगा hidden रहेगा hidden कैसे यह देखो minimum लिखा तो यानि minimum हो जाता है maximum लिखेंगे तो maximum हो जाएगा तो इसके ऊपर क्या लिखा है twl को hidden कर दिया और उससे नीचे को इसको block कर दिया और order one में रहेगा यानि पहले वाली series के अंदर रहेगा पहले वाली रहेगा order की बाद हम normal CSS में भी करते हैं तो उस तरीके set हो गया अब देखो क्या किया है जो हमारा menu है वो दो column में है लोगो हमारा एक section में रहेगा दूसरे दो section में हमारा पास menu रहेगा तो उसके लिए क्या किया हमने twl call spend to लिख दिया यानि दो column के अंदर आएगा यहाँ पे देखो call spend एक लिखा होगा इसके अंदर column लिख दी कि इसका जो column होएगा वो दो रहेंगे यहाँ पे तीन है तो यह दो यह आटोमेटिकली एक पे set हो जाएगा एक पे set हो गया और इसको float right यानि यह राइट में चला जाएगा इसके अंदर हमने कहते है sticky name ले लिया और इसकी width जो होती है वो w से define होती है twl-w करा तो width से define हो जाएगी अब w भी क्या होता है 95 तक चलता है 5, 10, 15, 95 तक जाएगा इसकी अपनी चीज़े होती है वो set होती है ठीक है और text white कर दिया है यहाँ पे और यह सारी चीज़े अब बात करते है menu की open close अगर है तो हमने क्या किया अगर वो open होता है तो हम क्या करते है उसको block कर देते हैं वैसे display none रखते हैं तो मतलब hidden कर देते हैं duration यानि उसको जो open होने का timing है easy out बार आने का वो बताते हैं और timing को बताते है twl duration 200 ले लिया और यहाँ पे easy out का ले लिया और उसके में देखो opposite में क्या किया था बंद करने के लिए hidden कर दिया था और उसका duration दिया था और in लिखा था अंदर जाने के लिए besides क्या करा other classes लगा देकि item center में होंगे justified होगा between और width क्या होगी full होगी ठीक देखो यह सारी चीज़े उससे के लिए लगी है अब देखो इसका column call span 3 ले रखा है यानि जब यह खुलता है तो क्या होगा mobile के अंदर 3 column में open होगा single column में नहीं होगा 3 column में होगा अगर यह 3 column में होगा तो जो हमारा logo है वो automatically 3 column में set हो जाएगा यानि हमने full ले लिया अब इसको ठीक है inline block किया अब column 6 ली twl column 6 ली तो देखो यह क्या है यहाँ पर देखो कोई max min है नहीं यह full के लिए है तो हमारा desktop की बात हो रही है यहाँ पर हमने ली थी column column बन ली थी ठीक है यानि single एक को set करने के लिए ली थी इस वाले के अंदर जित्ते भी div होंगे वो एक column में set हो गए अब क्या हुआ हमारे पास जब हम यहाँ पर column की बात कर रहे है enter ले लिए कहाँ चला गया just a second justified content अगया यह लिए ला न हम यहाँ पर आते हैं देखो यहाँ पर column 6 लिए है यानि क्या होगा इसके अंदर जित्ते div होंगे वो 6 column में तूटेंगे एक div आएगा तो वो single पूरे 6 column के लिए होगा दो div हो गए तो 3-3 के column में चले जाएंगे फिर अगर 3 हो गए तो वो उसमें चले जाएंगे यानि 6 column हाएंगे 1,2,3,4,5 एक होगा तो हमको क्या होगा एक दिख जाएगा और बाकि space खाली दिखेगी पांच की space खाली दिखेगी तो इस तरीके से हैं अब यह जो 6 column है यह किसमें भी ऊपर वाला हमारा था 3 column सबसे top रहोती है हमारी 3 column की फिर हमने logo को 1 column में रखा और menu किसमे 6 call span में रहेगा तो इसलिए हमने उसको 2 किया टेक्स्टॉप के लिए राइटर का अपर केस में कर दिए सारे menu को अब देखो क्या हुआ क्या हुआ इसके अंदर हमने यूल लिया और जित्ती लाई थी यानि 6 लाई है तो 6 लाई किसमे 6 column में ब्रेक हो जाएगी जिसके बीच का हमने पैडिंग देदी बॉर्डर बी से डिफाइन करते हैं यह बॉर्डर कलर आ गया देखो बी ओ कलर ले लिया तो यहाँ ही पर डिफाइन है इस तरीके से चलेगा वही हमने लिया हमारा maximum width, minimum width, base लिखने का तरीका, text को लिखने का तरीका सारी वही की वही चीज़े है ठीक है इन दोनों में क्या किया है हमने scroll करने के लिए window.scrolly कर दिया ठीक है position निकाल लिए window की उपर से और जब हम इसको करते है तो position को set कर दिया position मालो 123 है जैसे scroll करेंगे वह set होता जाएगा और वह कैसे यहाँ पर पता चलेगा window.addEventListener scroll और यह वाले को हमने function को यहाँ पर define कर रहे है अब जब हम scroll कर रहे है तो continue चीज़े चलती जा रही है current वाले को हमको clean भी करना होगा तो current वाले को clean करने के लिए क्या कहते है जो return होता है वो clean function होता है हमारा return और anonymous arrow function माना दिया उसको क्या बोलते है clean function बोलते है और यहाँ भी क्या लिग दिया window.removeEventListener addEventListener add करने के लिए होता है removeEventListener remove करने के लिए होता है scroll के ओपर जो हमा आउन क्लिक पे हमने open menu क्लिक रहा है और उसको set कर दिया opposite menu option नहीं जो current है उसका opposite कर दो और इसको defaultly हमने false set करा रखा है तो इसलिए क्या हुआ स्क्रॉल पूजिशन तो हमको इस तरीके से मिलती रही और क्लिक के ओपर देखो यह menu open close हो रहा है तो left नजब ट्रिक किया तो पहले true फिर false तो उससे सब्सक्राइब यह open close होता है ठीक नौब अब बात करते हैं footer की दोस्तों यह वीडियो थोड़ी बड़ी होगी लेकिन इस पर हम प्रॉपर एक बड़ चीजों को समझ लेते हैं टैल्विन की तो easy रहेगा हमारे लिए बाकि प्रोजेक्ट चलते है next में क्या था हमरा footer footer में हमने क्या किया सबसे पहले तो हमने react icons को install कर लिया react icons एक लाइबरेरी है जो हमको हर तरीके के icon प्रोवाइट करती है उसको install कर लिया और वहां से क्या किया हमने Facebook, Twitter, Durable और Behance इनके icons को निकाल लिया ठीक जो कि हमारे को use होंगे यहां पर हमारे पास नीचे यहां पर हम font होगा वह rubik कर दिया जो text है वह large कर दिया green light gray कर रखा है यहां पर sorry light gray जो कि हमने color ले रखा है यहां पर light gray यह रहा यह color लगा दिया और h over करते हैं तो वह light purple हो जाएगा over के उपर जैसा कि हमने देगा दिस्क्रूर में और यह क्या होगा अपर case में रहेगा ठीक है अब क्या है यहां पर इस चीज की है हमने कि यहां पर md लिग दिया तो इसको उपर भी md लिग देते हैं यह बूल गए यहां पर यह जो font है वह medium है medium font रहेगा link बाद में लगा लेंगे अभी हमारे पास link news नहीं किया हमने और जो हमारे पास copyright message था उसको हमने display flex लगा दिया देखो display flex यहां पर भी लग रहा हुए यहां उसको set करने के लिग यानि single line break हो रही थी क्या हो रहा था एक के उपर एक line में side by side आ करना है और इसी लिए हमने इसको margin दोनों साइट से auto कर दिया mb हो गया margin bottom से तो यह 7 का ले लिया उपर भी use किया हुए हमने mb7 यह देखो mb7 use किये में space देने के लिए font size इसमे sense का रख दिया हमने यहां पर सही लिखा हुए वहां पर गलर लिख दिया था रह जा था तो य यहां पर फिर light grey दे दिया इसको light grey रखने के लिए और अब बात करें हम की हमारा यहां पर क्या किया follow me link था जिसको हमने यहां पर लिख दिया उसके उपर rubik font लगा दिया उसका text large रहेगा black रहेगा और जो font रहेगा वो medium रहेगा ठीक है और uppercase और यहां पर logo लगा दिया ह हमने और उसको purple कर दिया font margin bottom से दे दिया padding left right से हो गई up down से हो गई inline block कर दिया इसको और footer में इसको यह हमने पीवा है padding से 14 और यहां पर 4 दिया है और जो यह 4 और यह padding है यह क्या होगी left right से यह कम हो जाएगी px4 हो जाएगी यह बाद में change कर दियोगी 769 के ओपर 4 रहे I think यह ज्यादा थी पहले यहां पर टिक है तो यह भी 16 नहीं दी तो इसको दोनों को 4-4 करके set कर दिया यह newsletter दिया newsletter कैसे बनाया हमारा newsletter में सबसे पहले तो हमने placeholder है placeholder on click के ओपर hide हो जाना किया class को true false करा दिया एक हमने straightly उसको true false करा दिया दिखाने के लिए ठीक है और यहां पर क्या किया placeholder को show height कर दिया अगर है तो दिखेंगा नहीं तो नहीं दिखेंगा सबसे पहले हमने क्या किया जो हमारे पास पूरा section है उसका container दे दिया फिर उसका p और py ले लिया यानी top और bottom से उसकी padding ले लिया art की बहुत ज़दा बड़ी करनी दिया हमें ठीक है और जो grid है वो 3 की ले लिया हमने ठीक है चार की नहीं मानते 25-25% नहीं लेके 33-33% को call span 3 के ले लिया ठीक है अब देखो कि background की image लगा नहीं थी तो bg और image के लिए हमने ये use किया हुआ है ठीक है newsletter pattern newsletter pattern के लिए क्या किया हमने यहां पे newsletter pattern यह URL लिया asset और subscribe-png ले लिए अब यह asset कहां पढ़ा हुआ है asset देखो इस चीज का हमेशा दियान रखना कि यहां पर last में एक slash नहीं आगा नहीं तो यह error दे जाएगा इसको अगर आप SRC में रखते हो asset ठीक है यहां पर रखते हो तो last slash नहीं यह URL करके यह दे दो आप ठीक और अगर आपको क्या करना है यहां से लेनी है तो उपर आपको पहले image define करने पड़ेगा और use करना पड़ेगा यहां पर URL pattern और different different things तो वो थोड़ा complicated हो जाता तो यह easy way रहा इसको background को no repeat करना था तो no repeat लिख दिया mx auto लिख दिया cover करना था cover लिख दिया और अब देखो जैसे mobile छोटी screen होती है तो वो center में हो जाती है background तो bg center लिख दिया कैसे mx 769 के नीचे नीचे ठीक और उसका PY भी कम कर दिया PY यहां पे 40 था और उसका 12 कर दिया जो उसका पीचे में padding था फिर subscription box को वही चीज किया font bold कर दिया pre-excel का text आएगा uppercase आएगा margin bottom से 5 आएगी उन दोनों को text को लिख दिया यह white text है यह भी white text है अब देखो इसके बीच में आके जो हमारी जो form था form में क्या था जो उसकी width है ना देखो 6 by 12 कर दी अभी यह बात करते हैं यह 6 by 12 परसेंटेज के लिए होती है जो डिरेक्क लिखी भी थी 7,92,95,95 तक क्या होती है नॉर्मल चलती है pixel में लेकिन जैसे उसके बाद यह 1 by 2,1 और वो जाती है तो यह क्या आजाती है परसेंटेज में convert हो जात इन्पूट बॉक्स में button के अंदर ले लिया button का जो text है वो small होगा block होगा यह rounded है rounded मतलब कित्ता round करना है MD यहाँ पर 123 अब आएंगे तो वो उस recording change हो जाएगा semi bold कर दिया अगर bold ने सिखानी है तो border है 1,2,3,0 पर non border नहीं होती है और अगर 0 से उपर है तो border start हो जाती है तो कि tell win के अंदर क्या क्या चीज़े define है कैसे यहाँ आते हैं load करते हैं देखो सबसे पहले तो बात करते हैं हमारे container की यहाँ पर देखो container दे रखा है और देखो इसमें breakpoint क्या दे रखा है 640 768 large के लिए यह दे रखा है और यह दे रखा है देखो छोटे से बड़े में चल र क्या करते हैं देखो 123 column क्या बताएगा 1234567 और यह REM में हो गए तो अब यहाँ से उठा सकते हो यह columns हो गए break after before आ गया था फिर उसके बाद हमारे बाद डिस्प्ले के लिए था डिस्प्ले के लिए था इन-line, flex, table तो इस तरीके से लिखते हैं फिर उसके बाद हमने बात करी की थी हमारे flex की तो flex में देखो flex one auto initially होती है यह इस तरीके सेट हो जाएगा order की भी बात की थी हमने तो order one two three तरह पहले order में दूसरे order में तीसरे order कौन से order में है तो यह उस according सेट हो जाता है अगर हम इसको reverse कर दे तो reverse हो जाता है grid हमारे पास यहां पर थी grid auto grid follow grid column थी grid template column देखो grid column एक column होगा दो column होगा तीन column हो जाएगे तो इस तरीके से यह चीज़े थी ठीक है justified content है self है spacing के लिए padding margin है padding margin में 0 1 2 3 x y से चला था ठीक है left अगर specific लगाना है तो left के लिए तो L आ जाएगा top के लिए तो pt हो जाएगा बी के लिए bottom हो जाएगा नहीं तो अगर top और bottom की सेम है तो v y use कर लेंगे ठीक है ऐसे margin में है space between में भी है width width का देख लेते हैं देखो w 0 से शुरू होती है 0 1 2 3 5 10 12 14 16 यह कहां तक जा रही है 96 तक जा रही है 96 के बाद यह कहां पर आजाएगी देखो w 1 by 2 2 by 3 इस तरीके से convert हो गई तो यह क्या हो गई फुल w में फुल आ गई तो इस तरीके से width manage होती है यह देखो ठीक है left right और यह हो गई now height भी आ जाती इसी तरीके से font family है तो font family इस तरीके से sense west वह बना के लिख सकते हम जैसे हमने बात की थी variable define करके फिर font size है तो font size के लिए हमरे पर text होता है start में font नहीं होता ठीक है लेकिन अगर font weight की बात करोगे तो वहाँ पर font आता है कर लिखावा तो इस तरीके से हम text को align, left, right यह background के लिए आती है सारी चीज़े border के लिए यहाँ पर हमारे पास define है हमारे पास यह effects है ठीक है और table बनानी तो table यहाँ पर फिर उसके बाद हमारे पास transitions है, scales है, transform है और अगर animation की बात करते हैं तो animation भी है, अब कुछ चीज़े ऐसी होती है जो हमें net पर search करके मिल जाती है, google पर search करके यह आपके जो भी browser उस पर search करो, tell win डालो, आपको कुछ न कुछ उसका hint मिल जाएगा, तो hope दोस्तों को समझ आया होगा किस तरीके से हम tell win से header photo create करते हैं, inner part में हम इन स ताकि आने वाली वीडियो को notification आपको मिलते रहें, मिलते हैं next वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye